हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel mission computer teacher में। हमने NUMBERSYSTEM topic को स्टार्ट कर रखा है और लास्ट क्लास में हमने देखा था किसी भी नंबर की डायरेक्ट बाइनरी को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे कोई नंबर दिया है 25, इसे आपको कैसे रिप्रेजेंट करना है बाइनरी में। तो मैंने आपको एक तरीका बताया था कि आप डायरेक्ट एक सीक्वेंस लिख लो और कुछ मैंने आपको होमवर्क भी दिए थे, तो मैं ये उम्मीद करती हूँ आपने वो पहले किया होगा, तो आपको आज का लेक्चर काफ़ी अच्छे से समझ आ जाएगा। 1 लिखना है, 2 लिखना है, then 4 लिखना है, 8, 16 एंड 32। 25 हमें लिखना है तो हम देखेंगे कैसे आएगा। इन तीनों को ऐड करते हैं तो हमें पता चला 15 आता है। यहाँ पे 25 15 से बड़ा है, इसलिए हमें 16 का सहारा लेना पड़ेगा। 16 के ऊपर लिखेंगे 1। देखो 25 में से 16 को माइनस करेंगे, हमें और कितने नंबर की रिक्वायरमेंट है, तो ये आएगा 9। 9 हम कैसे लिख सकते हैं, एक तो 8 और 1 1 को लेकर, तो 8 के आगे 1 लिखेंगे और 1 के आगे 1 लिखेंगे, बाकी नंबर को कर देंगे 0। इस तरीके से हमने देखा हम डायरेक्ट बाइनरी को कैसे निकाल सकते हैं। और सेकंड चीज़ हमने देखी थी, किसी भी ऑक्टल नंबर को अगर हमें बाइनरी में लिखना है, ऑक्टल नंबर को बाइनरी में लिखने के लिए हमें कितने डिजिट की रिक्वायरमेंट थी, ये हमने क्वेश्चन कल देखा था। और इसका बिल्कुल बेसिक भी देखा कि एग्जैक्टली ऑक्टल नंबर को लिखने के लिए हमें बाइनरी में 3 डिजिट की रिक्वायरमेंट होती है। 3 तो डिजिट हमें मिनिमम चाहिए, क्योंकि ऑक्टल में 0 से लेके 7 तक हमें नंबर लिखने होते हैं, तो हम 3 डिजिट में पूरे नंबर लिख सकते हैं। अगर आप 4 डिजिट ले लोगे तो आगे वाले डिजिट को हम क्या करेंगे, 0 कर देंगे, है ना, उससे हमारे नंबर पे कोई फ़र्क नहीं आएगा। और एक क्वेश्चन मैंने आपके लिए वीडियो के अंदर लास्ट में रखा था कि एक हेक्साडेसिमल नंबर को अगर हमें बाइनरी में लिखना है तो हमें कितने डिजिट की रिक्वायरमेंट होगी। ये मैंने क्वेश्चन आपके लिए वीडियो के लास्ट में दिया था, इसे हम आज वाले लेक्चर में ही सबसे पहले करेंगे। तो देखो हेक्सा में जो हमने बात की थी, हेक्सा का बेस क्या होता है, 16, और हेक्साडेसिमल की रेंज हमने देखी थी क्या थी, 0 से 15। बट इसमें कुछ थोड़ा सा ट्विस्ट था कि 0 से लेकर 9 तक की जो डिजिट है 4, 5, 6, 7, 8, 9, वो तो नॉर्मल है, बट जैसे ही हम 10 लिखेंगे तो इस कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए हमने लिखा था ए। 11 को क्या लिखेंगे, बी, 12, 13, 14 और 15।
और 12 को हमने सी लिखा, 13 को डी, 14 को ई और 15 को लिखा था एफ। ये एग्जैक्टली हमने देखा कि हेक्साडेसिमल नंबर में हमारे पास क्या क्या ऑप्शन है, इसकी क्या क्या रेंज हो सकती है। अब हम बात करेंगे कि जब भी हेक्साडेसिमल नंबर को आप एक तरह से लिखोगे कहीं पे, मैं अगर आपको क्वेश्चन दूंगी तो मैं इस तरीके से आपको एक नंबर लिख कर दे दूंगी कि ये हेक्साडेसिमल नंबर है। आप भी अगर कहीं पे हेक्साडेसिमल नंबर लिखोगे तो इसी तरीके से नंबर को रिप्रेजेंट करोगे। उसमें आप 15 नहीं लिखोगे, आप उसमें F को लिखोगे और 10 का यूज़ नहीं करोगे, A लिखोगे। इस तरीके से हमें नंबर लिखना पड़ेगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बट मल्टीप्लाई करते टाइम पे या फिर कोई भी अर्थमेटिक ऑपरेशन करते टाइम पे हमें क्या करना है, उस अल्फ़ाबेट वाले नंबर को हैंड टू हैंड कन्वर्ट कर लेना है। जैसे ए लिखा हुआ है तो ए को हम डायरेक्ट क्या करेंगे, अगर हमें क्वेश्चन के अंदर मल्टीप्लाई करना है, डिवाइड करना है, प्लेस वैल्यू निकालनी है, उस ए को हैंड टू हैंड आप क्या करना, 10 लिख लेना। बट जो रिजल्ट आएगा उसे वापस से आप क्या करोगे, ए या बी जो भी रिजल्ट आएगा उसके हिसाब से आप उसको चेंज कर देना। ठीक है, इस चीज़ का हमें थोड़ा ध्यान रखना है। बाकी क्वेश्चन करेंगे ना उस टाइम पे एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि हेक्साडेसिमल नंबर को बाइनरी में लिखने के लिए हमें कितने डिजिट चाहिए। देखो 0 से लेकर 7 तक तो हमें पता है हमें कितने डिजिट चाहिए, 1 1 1। 3 डिजिट के अंदर हम 7 तक की काउंटिंग लिख सकते हैं। अब 8 अगर हमें लिखना है, जैसे ही नंबर बड़ा होगा, जैसे ही नंबर हमारे जो डिजिट हैं उनकी लिमिट से बाहर हो जाएगा तो हमें एक डिजिट का सहारा और लेना पड़ेगा। तो अब 8 लिखने के लिए हम कितने डिजिट लेंगे, 4 डिजिट लेंगे। देखो 4 डिजिट ले लेते हैं हम, बट उससे पहले हम इसकी प्लेस की वैल्यू लिख लेंगे। ये होता है 1 पे, ये 2 पे, 4 then 8। तो मैंने आपको बताया था जो नंबर आपको डायरेक्ट मिल रहा है वो तो सबसे अच्छी बात है, क्योंकि 3 में 8 नहीं लिख सकते हम, तो हमें ये लेना पड़ेगा। और यहाँ लेते ही क्या होगा, 8 अपने को डायरेक्ट मिल रहा है तो अपने यहाँ पे 1 लिख देंगे डायरेक्ट, बाकी जगह पे कर देंगे 0। 9 कैसे लिखेंगे, देखो 8 और 1 को जोड़ोगे तो आपको मिलेगा 9, तो यहाँ पे 1 और यहाँ पे 1, बाकी जगह पे कर दोगे 0। अगर आपको 10 लिखना है या फिर आपको ए लिखना है, है ना, ए अगर आपको लिखना है, 10 अगर आपको लिखना है तो आप कैसे लिखोगे, देखो आप 8 और 4 को जोड़ोगे तो 12 होते हैं, तो 4 तो हमें नहीं लेना, 0 कर दो। और 8 और 2 को जोड़ेंगे ना तो 10 हो जाते हैं, तो एक तो लेंगे 8 पे 1 और एक लेंगे 2 पे 1। 1 भी हमें नहीं चाहिए, हमारी रिक्वायरमेंट पूरी हो गई, यहाँ पे 0 कर देंगे।
अब आपको अगर बी लिखना है, इसके ऑब्लिक में 11 इसलिए लिख रही हूँ ताकि आपको कन्फ्यूज़न नहीं हो। हम देखो क्या क्या लेंगे, 8 लेंगे, 8 के बाद 2 लेंगे तो 10 हो जाएगा, और 11 करना है तो 1 और ले लेंगे, यहाँ पे कर देंगे 0। सी लिखना है या 12 लिखना है तो कैसे लिखेंगे, 8 और 4 को अगर अपने जोड़ें तो 12 होते हैं डायरेक्ट, तो हम 8 में 1 लेंगे और 4 में 1 लेंगे, बाकी कर देंगे 0। डी लिखना है या फिर 13 लिखना है तो कैसे लिखेंगे, 8 और 4 12 तो हो ही गए, और एक ही और चाहिए अपन को, तो 2 नहीं चाहिए, 2 पे 0 और 1 पर करेंगे 1। 14 लिखना है या ई लिखने के लिए हमें कितने नंबर चाहिए, 14, 8 और 4 12 और 2 14, ये कर देंगे 0। हमारा लास्ट नंबर है हेक्साडेसिमल की लिमिट का F, और उसे मैथ्स में बोलते हैं 15। 15 को कैसे लिखेंगे देखो, 8 और 4 12, 13 14 और 1 15। मतलब अब ये सभी संख्याएं जब आप 1 कर दोगे, सभी डिजिट को जब 1 करोगे तब हमें 15 मिलेगा जाके। और इस जगह आप ये देखो कि इंटरेस्टिंग काम दो हुए हैं। एक तो हमारी हेक्साडेसिमल की लिमिट भी हमने पूरी कर ली कि हम 4 डिजिट में पूरे हेक्साडेसिमल को लिख देंगे, और दूसरी चीज़ अब हमारे पास आगे बढ़ाने के लिए नंबर भी नहीं बचा, हमने इसकी मैक्सिमम लिमिट को यूज़ कर लिया। मैक्सिमम लिमिट ये कैसे हुई, क्योंकि सब डिजिट के ऊपर 1 1 लिख दिया, मतलब ये पूरा नंबर कंप्लीट हो गया। अब 15 से ऊपर अगर आपको एक नंबर भी ऊपर जाना है, 16 पे जाना है या 18 पे, 20 पे, कितने पे भी जाओ, अगर 16 पे भी जाना है तो आपको एक डिजिट एक्स्ट्रा और लेनी पड़ेगी, तब जाकर आप क्या करोगे, 16 को लिख पाओगे किसी बाइनरी के अंदर। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, 16 को कैसे लिखेंगे, वही मैंने आपको जैसे बताया, डायरेक्ट लिखो 1 2 4 8 और 16। तो 4 डिजिट में हमारा नंबर नहीं आ रहा, इसलिए हमने पांचवा डिजिट लिया और पांचवा डिजिट लेते ही हमें पता चला कि 16 हमें डायरेक्ट मिल गया। हम लिखेंगे 1 0 0 0 0 और ये हो जाएगा हमारा बाइनरी के अंदर 16। ठीक है, तो इस तरीके से ये काउंटिंग चलती रहेगी। जैसे जैसे नंबर बड़ा होगा वैसे वैसे हमें बड़े डिजिट लेने पड़ेंगे, डिजिट की संख्या को आप इंक्रीज़ करते रहो। आज हम एक फ्रेश topic को शुरू करेंगे। अब हम हमारा NUMBERCONVERSION का topic स्टार्ट करेंगे और ये अपने कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी एग्ज़ाम है, आपको अपने एग्ज़ाम में तो देखने को मिलेगा ही, सूचना सहायक में कोई भी कंप्यूटर का एग्ज़ाम ले लो आप, टीचर से रिलेटेड या फिर उसमें ये क्वेश्चन आपको 100% देखने को मिलेगा। आपको एक नंबर देंगे डेसिमल ऑक्टल में से कुछ भी, और ये बोला जाएगा कि ये जो नंबर है ये या तो डेसिमल है या फिर ऑक्टेल है, इस तरीके से दिया जाएगा। उसे आप कन्वर्ट कर दो किसी अदर NUMBERSYSTEM में। एग्जाम्पल लेते जैसे डेसिमल देंगे आपको नंबर और आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा ऑक्टेल के अंदर। तो अभी तक अपन ने देखो कौन कौन से नंबर पढ़े हैं। एक हमने देखा है बाइनरी, ऑक्टेल, डेसिमल और चौथा नंबर हमने देखा HEXADECIMAL. यहाँ पे लिखते हैं इनका बेस। बाइनरी का बेस होता है 2, ऑक्टेल का बेस होता है 8, डेसिमल का बेस होता है 10 और HEXADECIMAL का बेस होता है 16। देखो इनकी रेंज क्या क्या होती है। बाइनरी की रेंज 0 से 1, ऑक्टेल की रेंज 0 से 7, डेसिमल की रेंज क्या होती थी 0 से 9 और HEXADECIMAL की रेंज होती है 0 से 15। ये हमारे चारों NUMBERSYSTEM आ गए। COMPUTERNUMBERSYSTEM topic से हमारा मतलब क्या है, आपको डेसिमल नंबर देंगे, बोलेंगे बाइनरी में ऑक्टेल में चेंज कर दो, या फिर आपको ऑक्टेल नंबर देंगे बोलेंगे HEXADECIMAL में चेंज कर दो, या फिर ऑक्टेल नंबर देंगे बोलेंगे बाइनरी में चेंज कर दो, या ऑक्टेल से डेसिमल में चेंज कर दो, डेसिमल से हेक्सा में चेंज कर दो, कुछ भी दे सकते हैं वो। हमें ये पूरी टर्म्स आनी चाहिए कि कैसे इनका ये COMPUTERNUMBERSYSTEM किया जाएगा। तो जब हमने नंबर को स्टार्ट किया था तब भी हमने डेसिमल को बेस मानकर ही हमने पढ़ना शुरू किया था और COMPUTERNUMBERSYSTEM में भी most important decimal number system हम इसी को बेस मानकर COMPUTERNUMBERSYSTEM स्टार्ट करेंगे। तो मेरा क्वेश्चन है, अगर मैं आपको कोई बाइनरी वैल्यू दूं तो आप उसे डेसिमल में कैसे चेंज करोगे? नंबर ले लेते हैं 100011, ये बाइनरी नंबर है, इसे आपको चेंज करना है डेसिमल NUMBERSYSTEM में। ये आपका क्वेश्चन नंबर 1। और अगर आपने अच्छे से दोनों वीडियोस को देखा है जो हमने डिस्कस किया बेस पर, फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था जैसे ही हम इनकी प्लेस वैल्यू को निकालेंगे हमें ऑटोमेटिकली डेसिमल नंबर मिल जाएगा। मतलब बाइनरी से डेसिमल का जो COMPUTERNUMBERSYSTEM है नंबर 1 पे, ये हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। देखो इसे कैसे करना है। नंबर लिया आपने 10011, इनको थोड़ा आप दूर दूर लिख लेना। ये नंबर इकाई का अंक होता है 2 की पावर 0, ये होगा 2 की पावर 1 और 0 मैंने बात की थी आपसे कि आप इन नंबर को इग्नोर कर देना, क्योंकि 0 से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे प्लेस वैल्यू को तो हमें हमेशा 0 मिलेगा।
और ये नंबर हो जाएगा, देखो बेस प्लेस वैल्यू गिनो, 2 की पावर 1, यहाँ पे 2 की पावर 2 हो जाएगी 3, then 4, यहाँ पे आएगी 2 की पावर 5। 2 की पावर 5 मतलब 32, 32 को मल्टीप्लाई करेंगे 1 से तो हमें मिलेगा 32। और यहाँ पे 2 की पावर 1 का 0 का मतलब है 1, मल्टीप्लाई करेंगे 1 से हमें मिलेगा 1। और 32 और 1 को जब ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा 33। और ये 33 हमारा क्या है, एक डेसिमल नंबर है। ये हमने कैलकुलेट कर लिया। तो ये चीज़ तो मैंने आपको बता ही रखी थी ऑलरेडी। अब देखो सेकंड नंबर पे हम क्या देखेंगे। अगर आपको किसी ऑक्टल नंबर को चेंज करना है डेसिमल नंबर के अंदर तो आप क्या करोगे, सबसे पहले ऑक्टल नंबर लिखेंगे 676। ये आपका ऑक्टल नंबर है, इसे चेंज करना है डेसिमल के अंदर। सेम चीज़ सेम कॉन्सेप्ट, हम इसकी प्लेस वैल्यू को निकालेंगे। इकाई के अंक पे है 8 की पावर 0, 8 की पावर 1, 8 की पावर 2। 8 की पावर 1 मतलब 1 मल्टीप्लाई 6, इसकी इकाई के अंक से हमें मिला 6। 8 की पावर 1, इसका मतलब 8 को मल्टीप्लाई करेंगे 7 से, हमें मिला 56। Then 8 की पावर 2 का मतलब 64 को मल्टीप्लाई करेंगे सैकड़े की संख्या से 6 से, नंबर मिलेगा 384। तीनों को आपको क्या करना है, ऐड करना है। नंबर हमें मिला 446, ठीक है। और ये जो नंबर है ये हमारा हो जाएगा एक डेसिमल नंबर। तो ये कन्वर्जन कंप्लीट हो गया। ये भी हमने पढ़ रखा है ऑलरेडी। नंबर 3 पे बात करेंगे, हेक्साडेसिमल नंबर को अगर हमें डेसिमल में चेंज करना है तो हमें क्या करना होगा। तो आप सबसे पहले एक हेक्साडेसिमल नंबर को लिखो 2AF। ये आपका हेक्साडेसिमल नंबर है, इसे हमें डेसिमल नंबर के अंदर चेंज करना है, ठीक है। तो बेस से स्टार्ट हो जाएंगे, इकाई के अंक पर क्या है F, 16 की पावर 0, 16 की पावर 1 और 16 की पावर 2। 16 की पावर 0 का मतलब 16। और अब आप ये देखो F को हम कैसे लिखते हैं। F लिखते हैं हम 15 पे, हमें यहाँ पे मिलेगा 240। 16 को मल्टीप्लाई करना है A से, A का मतलब होता है 10, ये हो जाएगा 160।
16 और 16 को मल्टीप्लाई करेंगे होगा 256 और गुणा करेंगे उसके सैकड़े की संख्या से 2 से, तो हमें मिलेगा 512। तीनों को आप ऐड कर दो, 512, 240, सॉरी यहाँ पे है ना 240 नहीं होगा, 16 की पावर 0 का मतलब क्या होता है, किसी भी संख्या की पावर 0 मतलब 1, तो यहाँ पे आएगा 15। 512 में 160 को जोड़ो और 15 को जोड़ो, कितने आए, 7, 8 और 6। आपको नंबर मिला 687, जो आपका एक डेसिमल नंबर है। तो जब आप हेक्साडेसिमल में 2AF लिखते हो, उसे हम डेसिमल में किस तरीके से लिखते हैं, 687। तो यहाँ पे हमने तीन NUMBERSYSTEM को देख लिया। एक तो हमने देखा बाइनरी से डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, एक देखा ऑक्टल से डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, और एक देखा हेक्साडेसिमल से डेसिमल नंबर में कैसे कन्वर्ट करेंगे। अब आपको अगर मैं बाइनरी, ऑक्टल, हेक्सा कोई भी नंबर दूं, आप उसको डेसिमल में तो कन्वर्ट कर दोगे, है ना। बहुत ही सिंपल है, सिर्फ प्लेस वैल्यू निकालना है, जो हमने फर्स्ट लेक्चर में भी क्लियर कर लिया था। तो सेकंड नंबर पे हम वापस से स्टार्ट हो जाएंगे डेसिमल को लेकर, कि अगर आपको कोई डेसिमल की वैल्यू दी है, उसे कन्वर्ट करना है बाइनरी के अंदर, तो आप कैसे करोगे। और ये रूल तो आपने एकदम रट लिया होगा कल की डेट में। इसे हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं। 689 ये एक डेसिमल नंबर है, उसे लिखना है बाइनरी के अंदर। तो अब आपको ये गौर करना है, कल हम सिर्फ सिंगल नंबर को चेंज कर रहे थे बाइनरी में, तब हमें कोई दिक्कत नहीं आई। बट जब भी आपको नंबर इस तरीके से दे दे 689, 689, तो आपको कैसे COMPUTERNUMBERSYSTEM करना है। डेसिमल में कन्वर्ट करना था तो हमें सिर्फ प्लेस वैल्यू को निकालना था। अब यहाँ पे थोड़ा उल्टा सिस्टम हो गया, डेसिमल नंबर आपको दे दिया और आपको क्या करना है, डेसिमल नंबर को बाइनरी में, ऑक्टल में, हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो नंबर हम 689 लेंगे और इसको कन्वर्ट करेंगे पहले बाइनरी में, then octal में और then करेंगे हेक्साडेसिमल में। ठीक है, देखो कैसे करेंगे। नंबर 1 पे करेंगे डेसिमल से बाइनरी, तो 689 को आप इस तरीके से लिख लेना। Then हमें सिंपली डिवाइड करना है, बट डिवाइड वो नहीं करना, भाग वो नहीं देना जो हमने बचपन से सीखा है। ये कुछ नए तरीके का भाग हो जाएगा। वो देखो कैसे करते हैं, दो मेथड से सीखेंगे। नंबर 1 पे आपको मैं डायरेक्ट मेथड सिखा रही हूँ और ये आपको अप्लाई भी करना है, इसी को आपको प्रैक्टिस करनी है। COMPUTERNUMBERSYSTEM देखो किस में करना है, डेसिमल से हमें करना है नंबर बाइनरी के अंदर।
बाइनरी का बेस क्या होता है? 2। तो इस नंबर को, डेसिमल नंबर को हम डिवाइड करेंगे 2 से। देखो 2 तिया होते हैं 6, कुछ भी बचा? कुछ नहीं बचा। यहाँ पे 6 में पूरा पूरा डिवाइड चला गया। अगली संख्या आई 8, 8 में देखो 2 चौके 8, पूरा चला गया, कुछ नहीं बचा। यहाँ पे जाएंगे तो आएगा नंबर 2 चौके 8, कितना बचा? 1 बचा है, पूरा भाग नहीं गया। वापस से 2 का भाग देंगे, 2 एकम 2, 1 बच गया हमारे पास, वो 1 चला जाएगा आगे वाली संख्या के पास में, तो ये हो जाएगा 14, 2 7 14, पूरा चला गया, कुछ नहीं बचा। यहाँ पे आया 4, 2 दूनी 4, पूरा पूरा डिवाइड चला गया, कुछ नहीं बचा, तो यहाँ पे लिख देंगे 0। आगे फिर कंटिन्यू करेंगे, 2 से फिर भाग देंगे, 2 8 16, 1 बचा, वो चला जाएगा यहाँ पे 12 हो गया। ये पीछे वाली संख्या, ये वाली संख्या हो गई 12। इस 12 में भाग देंगे 2 का, तो 2 छिक्के 12, पूरा पूरा डिवाइड गया, कुछ नहीं बचा, 0 लिख देंगे यहाँ पे। 2 का फिर से डिवाइड करेंगे, 2 चौके 8 और 2 तिया 6, पूरा पूरा गया, कुछ भी नहीं बचा, तो 0 लिख देंगे। 2 से फिर भाग देंगे, 2 दूनी 4 और 2 एकम 2, 1 बच जाएगा, उसे लिख देंगे यहाँ पे रिमाइंडर। फिर से 2 में भाग देंगे, 2 धाया कितने होते हैं? 20, 2 धाया 20, और 20 में से कितना बचा? 1 बच गया, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिख देंगे 1। 2 से फिर डिवाइड करो, 2 5 10, कुछ नहीं बचा तो 0 आ जाएगा। 2 से फिर भाग देंगे, 2 दूनी 4, 1 बचेगा, वो लिख देंगे यहाँ पे, और 2 एकम 2, पूरा पूरा डिवाइड किया, कुछ नहीं बचा तो हमने लिखा 0। अब देखो आप, 1 में 2 का भाग जाता है क्या? नहीं जाता, तो हमें डिवाइड तब तक करना है जब तक हमारा भाग जा रहा है। दूसरी बात, हमें डिवाइड तब तक करना है जब तक ये नंबर बाइनरी के रेंज में ना आ जाए। तो बाइनरी का रेंज क्या है? 0 से 1, ठीक है। ये तो बात हो गई लॉजिक जो बुक में लिखी हुई है। और बाय डिफ़ॉल्ट हम देख सकते हैं कि 2 में हम भाग देंगे कैसे, 1 का, 1 तो छोटा है, तो इस भाग को हम यहाँ पे ख़त्म कर देंगे और संख्याओं को लिखना हम शुरू करेंगे नीचे से ऊपर की तरफ। देखो क्या क्या संख्या, सबसे पहले लिखो 1, 1 आएगा यहाँ पे, then 0 0 यहाँ पे, 1 1 यहाँ पे, 0 then 0 लिख दो, then 1 और 1, तो 1 लिखेंगे, then 1 लिखेंगे, 0 0 0 0 लिख दिया, then 0 0 लिख देंगे, then 1 1 लिख देंगे।
तो हमने ये देखा कि जो डेसिमल के अंदर 6 8 9 संख्या है उसका अगर हमें बाइनरी लिखना है तो 1 0 1 0 1 1 0 0 0 1 ये उसका बाइनरी हो जाएगा। अब देखो ऐसे बोलने से तो हम मानेंगे नहीं कि इसका आंसर बिल्कुल सही है, है ना। इसको हम क्रॉस चेक करेंगे, उससे क्या है कि थोड़ा दिमाग और खुलेगा। छोटा एग्जाम्पल लेते हैं। हमें क्या लिखना आता है, 25 लिखना हमें आता है, हमने पुराने एग्जाम्पल में देखा हुआ है। कोई 25 नंबर है डेसिमल का, उसे आप बाइनरी में चेंज करके देखो क्या आ रहा है। तो करो, इस मेथड से करेंगे डिवाइड वाले से। 25 लिखेंगे, उसमें हम 2 का भाग देंगे, 2 एकम 2, 2 दूनी 4, एक रिमाइंडर बचा यहाँ पे, एक लिखेंगे यहाँ पे। 12 में भाग जाएगा 2 का भी, तो 2 6 12, कुछ नहीं बचा, पूरा भाग गया 0। 2 में फिर भाग देंगे, 2 3 6, कुछ नहीं बचा, 0 लिख देंगे। 2 का फिर डिवाइड करेंगे, 2 एकम 2, 1 बचेगा, 1 को लिखेंगे यहाँ पे। संख्याओं को उल्टी दिशा में लिखेंगे, नीचे से ऊपर की ओर लिखेंगे। सबसे पहले आएगा ये वाला 1, 1 लिखेंगे, then ये वाला 1, 1 लिखेंगे, then 0 0 1। ये हो गया 25 का बाइनरी रिप्रेजेंटेशन। अब आप इसे करो क्रॉस चेक, क्योंकि ये नंबर तो थोड़ा बड़ा था, है ना, और ये नंबर हमें क्रॉस चेक करने में थोड़ा इजी हो जाएगा। तो ये 1 इसने कौन से वाले प्लेस वैल्यू पे लिखी है, जहाँ पे 2 की वैल्यू होती है पावर 0, उसकी वैल्यू होती है 1। ये यहाँ पे वैल्यू होती है प्लेस की 2, यहाँ पे 4, यहाँ पे होती है 8 और यहाँ पे होती है 16। देखो 16, 8 और 1 को आप क्या करो, जोड़ के देखो, 6 6 12 13 14 15 और 1 25। ये देखो ये 25 जो आपने अब डायरेक्ट देखा, जिस मेथड से हमने कल बात की थी, ये 25 इस 25 के बराबर है। इसका मतलब ये हुआ कि इस मेथड से भी हम बाइनरी को निकाल सकते हैं और ये दोनों मेथड बिल्कुल सही काम कर रहे हैं। और ये सही काम कर रहा है, एक छोटा डेमो काम कर रहा है तो बड़ा डेमो भी काम करेगा। ये नंबर भी हमारा बिल्कुल सही है, ठीक है। तो इस चीज़ के अंदर हमने एक कन्वर्जन सीख लिया कि डेसिमल से हमें बाइनरी में कैसे कन्वर्ट करना है। और इसके हमारे पास दो मेथड है, हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं, हम डिवाइड करके भी कर सकते हैं। क्योंकि 6 8 9 को अगर अपन डायरेक्ट लिखने की कोशिश करेंगे तो हमें थोड़ा सा एफर्ट ज़्यादा करना पड़ेगा। और अगर आपको ये मेथड डायरेक्ट वाला ज़्यादा ईजी लग रहा है, क्योंकि मुझे ये वाला सही लगता है डायरेक्ट कन्वर्ट करने वाला, तो आप इसको फॉलो करो, ये अच्छा मेथड है।
बट जैसा हम देख रहे हैं कि रूल्स के हिसाब से भी हमें चलना है, तो आपको ये मेथड भी आना चाहिए। और अगर आप डिवाइड मेथड को अपनाओगे तो आप हमेशा इस तरीके से टेबल बना के ही करोगे। देखो मैं इसका डिवाइड करने का एक तरीका और बताती हूँ आपको, चलो वो बात बाद में करेंगे। एक बार हम एक एग्जाम्पल और लेते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं 364, एक डेसिमल नंबर है जिसे कन्वर्ट करना है बाइनरी में, और हम कैसे करेंगे, डिवाइड मेथड से करेंगे। ठीक है, तो आप 364 को लिख लो और डिवाइड करो। 2 एकम 2, 1 बचा, 2 8 16, 1 बचा, समझ गए होंगे ना कि 2 एकम 2, इस 3 में जब 2 का भाग दिया तो एक रिमाइंडर बचा, उसे अपने आगे वाले नंबर के पास ले गए, यहाँ पे 16 हो गया। 16 के अंदर फिर डिवाइड करेंगे 2 का, तो 2 8 16 हो गया, पूरा पूरा चला गया, कुछ रिमाइंडर नहीं बचा। 4 अब अकेला राजा बन के बैठा है, उसमें हम भाग देंगे, 2 दूनी 4, तो रिमाइंडर बचा 0, कुछ भी नहीं बचा। आगे देखो 2 नीमे 18, पूरा जा रहा है, आगे कुछ भी रिमाइंडर नहीं है, और 2 एकम 2, 0 लिख देंगे। 2 चौके 8, 1 बचा, 2 5 10, 1 रिमाइंडर बचा, 2 दूनी 4 और 2 दूनी 4, 1 रिमाइंडर बचा यहाँ पे 5 वाली जगह पे। 2 का भाग देंगे, 2 एकम 2, 2 एकम 2, कुछ नहीं बचा, 0 लिख दिया। अब लिखेंगे 2 5 10, 1 बचा, 2 का फिर 2 दूनी 4, 1 बचा, फिर भाग देंगे 2 एकम 2, 0 बचा। उल्टी दिशा में लिखेंगे, नीचे से ऊपर की ओर। क्या लिखेंगे सबसे पहले 1, then 0, then 1 1 0, 1 1 0, then लिखेंगे 1 1 0, 1 1 0, then 0 लिखकर ये हो गया इसका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन। इस डिवाइड का देखो मैं आपको एक छोटा सा और बता देती हूँ कैसे और कर सकते हैं। अगर आपको ये वाला डिवाइड थोड़ा सा भी लगे कि ये कैसे हो रहा है तो आप ऐसे भी कर सकते हो। नॉर्मल डिवाइड जैसे आप करते हो बचपन से वैसे करो। 2 एकम 2, 1 बचा, ऊपर से अब 6 उतार लिया, 2 8 16, और अब क्या करेंगे, 16 में से तो यहाँ कुछ रिमाइंडर आया नहीं तो 4 को उतार लेंगे, 2 दूनी 4, और अब हमारा कुछ नहीं बचा। ठीक है, 182 जब 2 को अपने 364 में डिवाइड करेंगे 182 मिला अपन को, नीचे रिमाइंडर कुछ नहीं मिला। फिर अपन क्या करेंगे, इस 82 को लिखेंगे यहाँ पे और रिमाइंडर वाली जगह लिखेंगे 0। तो ये वाला मेथड मैं आपको अप्लाई करने के लिए क्यों नहीं बोल रही। अब आप 182 का डिवाइड करो, अलग से फिर करो, 2 नीमे 18, पूरा डिवाइड चला गया, ऊपर से उतारा 2, 2 एकम 2, 0, कुछ नहीं बचा। 91 को फिर आप यहाँ पे लिखो और रिमाइंडर को आप यहाँ पे लिखो, ठीक है। तो ये थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस हो जाएगा। इस प्रोसेस को अपनाने से तो अच्छा है कि हम डायरेक्ट मेथड करें, डायरेक्ट डिवाइड करना शुरू करें। और मैं आपको यही बोलूँगी, मैं आपको जितने भी प्रैक्टिस के क्वेश्चन दूँ तो आप उसे इसी मेथड से अप्लाई करके देखना। Then अब सेकंड बात करेंगे, डेसिमल से बाइनरी हमने देख लिया, अब डेसिमल से हमें ऑक्टल का कन्वर्जन कैसे करना है। नंबर हम वही लेके चलेंगे, सबसे हमारा फर्स्ट वाला 689, 689 हमारा एक डेसिमल नंबर है, उसे कन्वर्ट करना है ऑक्टल नंबर के अंदर। ऑक्टल नंबर में कन्वर्ट करना है तो ऑक्टल का बेस क्या है 8, इस पर हम डिवाइड किससे करेंगे, 8 से करेंगे। डिवाइड करना करो शुरू, 8 8 64, कितने बचे, 4 बचे, और 8 6 48, 1 बचा रिमाइंडर यहाँ पे, तो 1 को लिखेंगे इस जगह। अब देखो 8 से डिवाइड करो, 8 धाया 80, 6 बच गया, उस रिमाइंडर को लिखेंगे यहाँ पे। फिर 8 से डिवाइड करो तो 8 एकम 8, कितना बचा 2। संख्या को लिखना वैसे ही है 1 2 6 1। ये हो गया इसका ऑक्टल रिप्रेजेंटेशन। इसका मतलब ये हुआ कि जो डेसिमल में 689 था उसे हम ऑक्टल में 1261 इस तरीके से लिखते हैं। और थर्ड नंबर की हम बात करेंगे, डेसिमल नंबर से अगर हमें नंबर चेंज करना है, कन्वर्ट करना है हेक्साडेसिमल में, तो हम कैसे करेंगे, नंबर सेम लेंगे 689, इस पर डिवाइड किससे करेंगे, हेक्साडेसिमल के बेस से। तो नंबर क्या है हमारे पास 16, 16 चौके 64, कितने बचे 4, और 16 तीये 48, 1 बचा वो यहाँ पे लिखेंगे। 16 दूनी 32, तो देखो 43 में 32 को माइनस कर दो, 11 बचा, 11 को लिखेंगे यहाँ पे। बस 16 में आगे 2 में 16 का डिवाइड नहीं जाएगा, हमारा डिवाइड यहाँ ख़त्म। इसको नीचे से ऊपर की तरफ लिखेंगे तो देखो यहाँ पे हमारा वो रूल आ जाएगा, 11 रिमाइंडर नहीं लिखेंगे, हेक्साडेसिमल में 11 का मतलब होता है बी, तो हमारा नंबर क्या होगा 2B1। इस तरीके से हमारा जो 689 है उसको हेक्साडेसिमल में हम क्या लिखेंगे, 2B1।
तो ये वीडियो आपको एकदम अच्छे से समझ आया होगा। इसमें हमने CONVERSION पूरे कर लिए और कौन सा पार्ट बाकी रहा है, अभी हमने पॉइंट वाले नंबर की बात नहीं की। अभी हमने क्या चीज़ अभी पेंडिंग पड़ी है, हमारे पॉइंट्स के नंबर। अगर कोई नंबर आ जाए 6.9, इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, या कोई नंबर आ जाए 1001.11, इन नंबर्स का CONVERSION कैसे होगा वो देखेंगे हम आगे वाले लेक्चर में। इसको सम अप करते हैं। हमने फर्स्ट देखा था ऑक्टल नंबर को, बाइनरी नंबर को और हेक्साडेसिमल नंबर को अगर हमें कन्वर्ट करना है डेसिमल के अंदर, तो देखो मैं आपको एक शॉर्टकट बताती हूँ। ऑक्टल नंबर हो चाहे बाइनरी नंबर हो या फिर हेक्साडेसिमल नंबर हो, तीनों को अगर आपको डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो एक ही रूल लगेगा। आपको क्या करना है, सीधे से उठा के उसकी प्लेस वैल्यू कैलकुलेट कर दो, कुछ भी नहीं करना इसके अलावा। प्लेस वैल्यू निकालते ही वो नंबर ऑटोमेटिकली डेसिमल में कन्वर्ट हो जाएगा। नंबर 1 पे गोल्डन रूल ये है। नंबर 2 का गोल्डन रूल क्या है, अगर आपको कोई डेसिमल नंबर कन्वर्ट करना है बाइनरी में या फिर कन्वर्ट करना है ऑक्टेल के अंदर या कन्वर्ट करना है हेक्साडेसिमल के अंदर, तो सेकंड नंबर वाला गोल्डन रूल क्या बोलता है कि आप नंबर का क्या करो, डायरेक्ट कर दो डिवाइड। अभी तो देखो एक एक क्वेश्चन को समझा है, बहुत अच्छे से नॉर्मल एग्जाम्पल लेके किया है तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। बट जैसे ही कोई डेसिमल नंबर दिखेगा उसे डिवाइड करते टाइम पे आपके दिमाग में आएगा कि मैं डेसिमल से ऑक्टेल में कन्वर्ट करूँगा तो 10 से डिवाइड करूँगा या 8 से डिवाइड करूँगा, है ना। तो इस वाले कन्फ्यूज़न को भी मैंने आपके लिए दूर कर दिया। आपको कन्फ्यूज़न तो रखना ही नहीं है, ठीक है। प्लेस वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। किसी भी ऑक्टेल, बाइनरी, हेक्साडेसिमल नंबर को प्लेस वैल्यू की सहायता से अगर डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तब भी हम इन नंबर का यूज़ करेंगे। फॉर एग्जांपल ऑक्टेल नंबर को अगर डेसिमल में चेंज करना है तो प्लेस वैल्यू किससे निकालोगे, 8 से। बाइनरी नंबर को डेसिमल में चेंज करना है तो प्लेस वैल्यू किस पे कैलकुलेट होगी, 2 पे। हेक्साडेसिमल से अगर कोई वैल्यू डेसिमल में कन्वर्ट करनी है तो प्लेस वैल्यू क्या होती है, पावर किस पे लगानी है, 16 की पावर लगानी है, ठीक है। सेकंड नंबर पे बात करेंगे, डेसिमल नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो भाग किससे देना पड़ेगा, डिवाइड किससे करना पड़ेगा, 2 से।
ठीक है, ऑक्टल में चेंज करने के लिए ऑक्टल देखा आपने और डेसिमल नंबर दिया हुआ है तो आप 8 से भाग दे दो। हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है तो आप 16 से भाग दे दो। इसका सार ये निकला कि 10 हमें कहीं पे यूज़ नहीं करना, 10 को तो आप भूल जाओ। बाइनरी, हेक्सा या ऑक्टल दिया है तो डेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए भी इन नंबर का सहारा लेना है। अगर डेसिमल नंबर दिया है और इन नंबर में चेंज करना है, डिवाइड भी इन नंबर से ही हमें करना है। ठीक है, तो आज का लेक्चर अच्छे से रिपीट करो, दोबारा देखो, एग्जाम्पल को देखो, नोट्स बनाओ, और जब हम इसके रियल एग्जाम्पल देखेंगे, बहुत सारे एग्जाम्पल देखेंगे, जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं प्रैक्टिस करेंगे, उस टाइम पे तो क्लियर हो जाएगा। अभी भी आप क्या करो, इन नंबर को दोबारा ही प्रैक्टिस करो, या आपके पास अगर कोई क्वेश्चन है तो प्रैक्टिस करो, बिल्कुल आपको हेल्प मिलेगी उससे। कोई भी कन्फ्यूज़न आती है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, वो अपने अगली क्लास में ज़रूर डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.